ये तस्वीरें अमेरिका की है जहां फिलिस्तीन के पक्ष में प्रदर्शन चल रहे हैं, इजराइल के खिलाफ प्रदर्शन हो रहा है। तो शायद ही दुनिया का कोई देश हो जहां इजराइल और फिलिस्तीन के मुद्दे पर बात नहीं हो रही है। तो सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा दो तस्वीरें आज वायरल है, प्रधानमंत्री की ट्रोलिंग, संबित पात्रा की ट्रोलिंग। तो सबसे बड़ी खबर बता रहा हूं, लेकिन आज फिलिस्तीन को लेकर आज युद्ध का, जब आप इस वीडियो को देख रहे होंगे, आज बयालीसवां दिन है और बयालीसवें दिन ये स्थिति है कि चारों तरफ से इजराइल के खिलाफ अब दुनिया भर में गोलबंदी हो रही है। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं national dastak. सबसे बड़ा मुद्दा है वर्ल्ड कप में भारत भले वर्ल्ड कप हार गया हो, लेकिन इजराइल और फिलिस्तीन के लिहाज से देखें तो एक तस्वीर ने पूरी दुनिया को झकझोर दिया। और सोचिए आज मैच के दौरान किस तरह से सबसे ज्यादा जो वायरल तस्वीर रही वो तस्वीर रही उस शख्स की जो ऑस्ट्रेलिया से था, जिसका नाम जॉनसन है। और उसने बीच मैच के दौरान, सोचिए बीच मैच के दौरान जो है वो स्टेडियम में जाता है और फिलिस्तीन और फिर इजराइल को लेकर उसने नारेबाजी की है और सोशल मीडिया पर सबसे ज्यादा ये तस्वीर जो है वो वायरल हो रही है। और आज सोशल मीडिया पर सुधीर चौधरी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लोग ट्रोल कर रहे हैं। तो सबसे बड़ी खबर बता रहा हूं, लेकिन आज फिलिस्तीन को लेकर आज युद्ध का, जब आप इस वीडियो को देख रहे होंगे, आज बयालीसवां दिन है और बयालीसवें दिन ये स्थिति है कि चारों तरफ से इजराइल के खिलाफ अब दुनिया भर में गोलबंदी हो रही है। और सोचिए सबसे ज्यादा जो है आज तस्वीरें वायरल हुई, जिसमें एक खिलाड़ी जो हैं विराट कोहली जब बैटिंग करने आए तो वहां सीधे सीधे वो तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो गई, क्योंकि बीच में, बीच मैच में एक प्लेयर जो है वो सरेआम गया और विराट कोहली से उसने और किस तरह से फिलिस्तीन के समर्थन में, और ये तस्वीरें देखिए, ये तस्वीरें देखिए, ये तस्वीरें अमेरिका की है, ये तस्वीरें अमेरिका की है जहां फिलिस्तीन के पक्ष में प्रदर्शन चल रहे हैं, इजराइल के खिलाफ प्रदर्शन हो रहा है। तो शायद ही दुनिया का कोई देश हो जहां इजराइल और फिलिस्तीन के मुद्दे पर बात नहीं हो रही है। तो सोशल मीडिया पर सबसे ज्यादा दो तस्वीरें आज वायरल है, प्रधानमंत्री की ट्रोलिंग, संबित पात्रा की ट्रोलिंग और इजराइल को लेकर वो तस्वीरें मैं आपको चाहता हूं, वो तस्वीरें हमारे पास आ गई। ये देखिए, ये तस्वीरें हैं फिलिप फिलिस्तीन, ये वो शख्स है जो विराट कोहली जब मैदान में बैटिंग करने आए तो वो मैच, अ, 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 वो, वो फिलिप फिलिस्तीन के पक्ष में वो शख्स गया और तमाम लोग उसको शेयर कर रहे हैं, सोशल मीडिया पर वायरल कर रहे हैं। वहीं आज का कुछ अपडेट है जो मैं चाहता हूं आपके साथ शेयर करूं। अ, लगातार इजराइल के खिलाफ लड़ने वाले देशों की संख्या बढ़ रही है और अब जो खबर आ रही है कि तुर्की भी इस युद्ध में शामिल हो गया है और ये सबसे चिंताजनक बात है। अगर तुर्की इस युद्ध में शामिल हो गया है तो यकीन मानिए कि ये बड़ी मुश्किल बात है। और वही मैं आपको बता दूं कि, अ, सात देश जो हैं फिलिस्तीन के खिलाफ, फिलिस्तीन के साथ हैं और इजराइल के खिलाफ हैं।
और अभी भी इजराइल के सैनिकों के खिलाफ बड़ी लड़ाई लड़ रहा है लेबनान, हिजबुल्लाह, हितू, हमास बड़ी लड़ाई लड़ रहा है। और ये अपडेट मैं बता दूं थोड़ा सा आपको कि किस तरह से इजराइल हॉस्पिटल्स पर हमला करता है, हमास क्या कर रहा है। आईडीएफ ने गजा के अल रैंसी अस्पताल पर हमला किया तो हमास के लड़ाकों ने किया। सोचिए, हमास के लड़ाकों ने लगातार वो मुंह मुंहतोड़ जवाब दे रहे हैं। और सोचिए कि जब इजराइल ने गजा में औरतें बच्चों को मारा, उसके ईरान, चाइना, रसिया ने चेतावनी दी थी। अब यमन ने लाल सागर में बावन यात्रियों वाले इजरायली जहाज को बंधक बना लिया है। इस समय की सबसे बड़ी खबर बता रहा हूं मैं आपको, माफी चाहता हूं, इस समय की सबसे बड़ी खबर बता रहा हूं, बावन यात्रियों वाले इजरायली जहाज को बंधक बना लिया है, यमनी सूत्र, खबर सच है। सोचिए, बावन इजरायली नागरिकों को बंधक बनाया गया है, जो सोशल मीडिया पर सबसे ज्यादा वायरल खबर है। और इजराइल अपनी मृतकों की संख्या को छिपाता है, पर अभी कुछ घंटे पहले नेतन्याहू सरकार को मानना पड़ा कि उन्नीस ग्यारह दो हजार तेईस को दोपहर तक तीन सैनिक मारे गए हैं इजराइल के। आधिकारिक रूप से पिछले 24 घंटे में ग्यारह इजरायली मारे गए हैं, सच्चाई इससे कहीं ज्यादा है। तो ये ये खुद इजराइल कह रहा है कि उसके ग्यारह सैनिक एक दिन में मारे गए हैं, लेकिन इससे अलग है मसला। और सोचिए कि इजराइल के लिए उन्नीस ग्यारह दो हजार तेईस बड़े नुकसान का दिन रहा। दक्षिण पूर्व गाजा के अल जैतून इलाके में टैंक रोधी हथियार से हमास और इस्लामिक जिहाद के लड़ाकों ने आईडीएफ के तीन सैनिक वाहनों पर एक नाइन डी बुलडोजर को निशाना बनाया है और हताहतों की संख्या की पुष्टि हो चुकी है। इजराइल खुद कह रहा है कि नौ लोग मारे गए हैं। और अट्ठारह ग्यारह दो हजार तेईस को तेरह इजरायली ठिकानों पर हमला किया है हिजबुल्लाह ने, तेरह। इजराइल को उत्तरी बॉर्डर असुरक्षित लग रहा है। आज हिजबुल्लाह ने इजराइल के रामिया, अल मर्ज, हनितिया, खालेत वारदा, मेतुला क्षेत्रों में मिसाइल से निशाना बनाया है। तो ये तस्वीरें मैप दिखा रहा हूं, इन तमाम जगहों पर इजराइल पर हमले हो रहे हैं और ये सोशल मीडिया पर वायरल है। और आज इंटरनेशनली ये भी तस्वीरें वायरल हैं क्रिकेट मैच के दौरान जो हुआ, तो सबसे ज्यादा खबर है। और वहीं वेस्ट बैंक में जबरदस्त लड़ाई हो रही है और इजरायली सेना को जबरदस्त टक्कर हमास से मिल रही है। तो सोचिए, इस युद्ध में अब ईरान शामिल है, सीरिया शामिल है, लेबनान शामिल है, यमन शामिल है, उसके बाद अब जॉर्डन शामिल है, तुर्की शामिल है। और वहीं खाड़ी देशों ने तय किया कि हम पश्चिमी देशों का आ, आ, ते, तेल जो है वो रोक देंगे। ये बड़ी खबर है। तो चलिए मैं सबसे बड़ी बात बता रहा हूं, इजराइल और फिलिस्तीन युद्ध में सबसे बड़ा अपडेट है कि इजराइल के खिलाफ लड़ने वाले देशों की संख्या लगातार बढ़ रही है और वहीं इजराइल पूरी दुनिया में अलग थलग पड़ गया है। अभी भी जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो देश के कई हिस्सों में एक बड़ा प्रोटेस्ट हो रहा है। और आज भारत के वर्ल्ड कप फाइनल चल रहा था जो अहमदाबाद में हो रहा था, उसमें भी एक ऑस्ट्रेलियन शख्स जो है वो फिलिस्तीन के पक्ष में बीच ग्राउंड में चला गया। अमूमन ऐसा भारत में होता नहीं है, लेकिन ये हुआ। तो सोशल मीडिया पर सबसे बड़ी खबर है, इस समय प्रधानमंत्री मोदी की ट्रोलिंग हो रही है, वहीं इजराइल फिलिस्तीन युद्ध में सबसे बड़ा सबसे बड़ी अपडे, बड़ा अपडेट है कि किस तरह से जो जवान है, जो हमास, हिजबुल्लाह, जो फिलिस्तीन के लिए दुनिया भर में जहां प्रदर्शन हो रहा है, वहीं जहां फिलिस्तीन के लिए दुनिया भर में प्रदर्शन हो रहा है, वहीं इजराइल पूरी तरह से अलग थलग पड़ गया है। एलन मस्क ने भी कहा है कि यहूदी हमेशा से नस्लवाद करते रहे हैं और शोषण करते रहे हैं। तो सोचिए कितना बड़ा बदलाव आया है। पहले अब तक पिछले पचहत्तर सालों में लगातार इजराइल पांच दिन, दस दिन, पंद्रह दिन का हमला करता था, जमीनें कब्जा करता था और मीडिया के जरिए प्रोपेगेंडा फैलाता था कि फिलिस्तीन आतंकी देश है, हमास आतंकी है। लेकिन अब ये एजेंडा जो है वो बिल्कुल साफ हो गया है और अब एजेंडा जो है वो बिल्कुल पूरी तरह से साफ हो गया है कि इजराइल जो है वो कब्जा करना चाहता है और अब इजराइल के साथ कोई खड़ा नहीं। और इसकी वजह है सोशल मीडिया। जैसे भारत में मनुवादी हम लोगों को देखकर मिमियाने लगते हैं, चिल्लाने लगते हैं कि अरे ये कैसे बोलने लगा, अरे ये तो कल तक हमारे यहाँ मजदूरी करता था, अरे ये तो कल तक हमारे सामने बैठता नहीं था, अरे इसको तो इसके बाप दादा इसको तो स्कूल नहीं जाने दिए थे, अब ये स्कूल जाने लगा। इनको नहीं पता है कि ये संविधान लागू है और संविधान में सबको बराबर का हक है और सब अपना अधिकार मांग रहे हैं। उसी तरह से सोचिए, सोशल मीडिया ने इजराइल को बेनकाब कर दिया है और फिलिस्तीन को पूरी दुनिया में साबित कर दिया है कि वो सच्चा देश है। जिस तरह से इजराइल ने अस्पतालों पर, स्कूलों पर हमला किया है, जिस तरह से मासूम बच्चों का कत्ल किया है, इससे साफ होगा। और सोचिए अब इजराइल फिर चाहता है कि ये जो सीज फायर हो जाए, युद्ध रुक जाए, युद्ध विराम हो जाए। लेकिन मैं फिर कह रहा हूं ये नहीं होगा। फिलिस्तीनी चाह रहे हैं कि या तो साफ साफ फैसला हो, नो इफ एंड बट, करो या मरो, या तो हमारे अधिकार दे दिए जाए, हमारी जमीनें लौटा दी जाए, या ये संघर्ष आगे तक चलेगा। क्योंकि हर फिलिस्तीनी अब अपने देश के लिए लड़ना चाहता है और इससे ज्यादा हमास कभी मजबूत नहीं था। और सोचिए, आज तक फिलिस्तीन के साथ कभी दुनिया के देश खड़े नहीं होते थे, खाड़ी देश खड़ा नहीं होता था, आज वो सब उसके साथ खड़े हैं। पूरा खाड़ी देश खड़ा है, पूरा यूरोप खड़ा है। दुनिया का शायद ही कोई देश हो जहां फिलिस्तीन के पक्ष में प्रदर्शन न हो रहा हो। दुनिया का मैं कह रहा हूं, America, Japan, Britain, France, Europe के सारे देश, वो ये डॉक्टर समीर से ज्यादा पढ़ा लिखा देश है, ज्यादा संपन्न देश है, ज्यादा सक्सेस लोग वहां रहते हैं और वो इंसानियत बचाने के लिए फिलिस्तीन के साथ खड़े हैं। तो ये सबसे बड़ी खबर है कि अब युद्ध के बयालीसवें दिन इजराइल पूरी तरह से अलग थलग पड़ गया है और पूरी दुनिया में इजराइल का समर्थन, फिलिस्तीन का समर्थन हो रहा है। और वहीं सोचिए, सात देश लगभग जो है वो एक साथ लड़ रहे हैं और खाड़ी देशों ने फैसला किया है कि हम तेल नहीं देंगे, पश्चिमी देशों को तेल नहीं देंगे। अमेरिका लगातार झूठ बोल रहा था, वो कह रहा था कि हम हट गए हैं, लेकिन वो मदद कर रहा था इजराइल का, इसलिए तेल देने का नहीं फैसला किया। एलन मस्क ने आलोचना की है यहूदियों की। तो ये सबसे बड़ी खबर है जो सोशल मीडिया पर वायरल है और मैं इसीलिए कह रहा हूं कि सोशल मीडिया ने पूरे इजराइल को बेनकाब कर दिया और फिलिस्तीन निर्दोष देश है, फिलिस्तीन पीड़ित देश है, ये दुनिया के सामने आ गया है क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है। अब तक मीडिया के दम पर इजराइल फिलिस्तीन को कुचलते आ रहा था, लेकिन अब फिलिस्तीनियों ने तय किया है कि वो लड़ेंगे या मरेंगे। जिस तरह से मलबे में तब्दील कर गया गजा पट्टी और फिलिस्तीन को, जिस तरह से इजराइल की बमबारी अब दुनिया ने देखा सोशल मीडिया की वजह से, हर घर तक वीडियो पहुंचा, बच्चों के मरते हुए, महिलाओं के मरते हुए, बुजुर्गों के मरते हुए, निर्दोष लोगों पर बमबारी होते हुए, कोई भी इंसान जो इंसानियत में भरोसा रखता होगा वो इजराइल के साथ खड़ा नहीं है। बेंजामिन नेतन्याहू अलग थलग पड़ गया है, कोई भी देश उसके साथ खड़ा होता हुआ नहीं, कोई भी आदमी हिटलर के साथ खड़ा होता हुआ दिखाई देगा, मुसोलिनी के पक्ष में बात करेगा, कौन कर सकता है? दुनिया में अत्याचार का एक इतिहास लिखा जाता है और अत्याचारी के साथ इतिहास खड़ा नहीं होता है। बेंजामिन नेतन्याहू को उसी लिस्ट में डाल दिया गया। हिटलर के बाद सबसे ज्यादा अत्याचारी शासकों में से बेंजामिन नेतन्याहू को डाल दिया गया है और पूरी दुनिया उसके विरोध, इवन भारत सरकार विरोध में है इजराइल के और वो फिलिस्तीन के साथ है। तो दुनिया का शायद ही कोई देश है जो फिलिस्तीन के साथ नहीं खड़ा है। इस समय की सबसे बड़ी खबर बता रहा हूं, किस तरह से दुनिया कह रही है कि बेंजामिन नेतन्याहू ने अपनी कुर्सी बचाने के लिए, अपनी कुर्सी बचाने के लिए उसने युद्ध में धकेल दिया और अर्थव्यवस्था चौपट हो रही है। और इस युद्ध में इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था। खाड़ी देश फिलिस्तीन के साथ खड़ा नहीं होते थे, यूरोप जो है वो इजराइल के साथ खड़ा होता था। एशिया का कोई एक देश नहीं है जो इजराइल के साथ खड़ा हो। एक देश का नाम बता दीजिए, बस भारत में भक्त हैं, जबकि भारत सरकार फिलिस्तीन के साथ है। तो युद्ध के तैतालीस बयालीसवें दिन लगातार Hamas, Hezbollah, Houthi, Iran, Lebanon ये सब हमला कर रहे हैं और युद्ध बड़ा होता जा रहा है। लेकिन चारों तरफ से इजराइल को घेर लिया गया है, पड़ोसी देशों ने उस पर हमला शुरू कर दिया है और एक सनकी राष्ट्रपति बेंजामिन नेतन्याहू ने अपनी सत्ता बचाने के लिए दो देशों के युद्ध में धकेल दिया है और ये युद्ध बड़ा होता जा रहा है और इसका सीधा सीधा असर जो है वो एशिया की अर्थव्यवस्था पर पड़ेगा।
खाड़ी देशों ने वही अपनी पॉलिसी अपनाई है जो अमेरिका अपनाता था कि हम सीधे सीधे युद्ध में शामिल नहीं होंगे, लेकिन हथियारों की सप्लाई करेंगे। और पूरा खाड़ी देश खड़ा है फिलिस्तीन के साथ और फिलिस्तीन को अब न्याय मिलने की उम्मीद है और उसे लगता है कि वो आज़ाद होगा और उसकी एक एक इंच जमीन उसको वापस मिलेगी। और हर फिलिस्तीनी कह रहा है कि अब या तो हम मरेंगे या लड़ेंगे, क्योंकि फिलिस्तीन को पूरी तरह से मलबे में तब्दील कर दिया गया है और इसके बदले में अब इजराइल पर मिसाइलें चल रही है और इजराइल पूरी तरह से बेनकाब हो गया है। तो ये आज की थी सबसे बड़ी अपडेट इजराइल और फिलिस्तीन युद्ध पर। आज सबसे ज्यादा ग्यारह ग्यारह सैनिक इजराइल के मारे गए हैं और उसके टैंक बर्बाद हुए हैं। आज सबसे ज्यादा ग्यारह सैनिक इजराइल के मारे गए हैं। तो सोचिए, हिजबुल्लाह जिसको आतंकी कहते हैं लोग, हमास जिसको आतंकी कहते हैं, हूथी जिसको आतंकी कहते हैं, जो कि ये लड़ाके हैं लेबनान के, यमन के और, और फिलिस्तीन के, वो सिर्फ और सिर्फ इजरायली फौज पर हमला कर रहे हैं और इजराइल आम लोगों पर बमबारी कर रहा है। तो बताइए कौन है आतंकी? शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।